हाई है यह दोस्तों मैं आप प्रेंड एमेल परमार और स्वगत करता है यूट्यूब चैनल मैं सट्रीक भाई परमार से तो दोस्तों आज क्वाइब टोपिक है एससी रिजनींग वेरी इंपार्टेंट टोपिक है दोस्तों शुरुवात करते हैं पहले कोशन से वह रहां दोस्तों इलिए अच्छे लगें लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा तो पहला कोशन आप समने है कि एक थेले में पत्या एक रूपई है देखो एक रूपई है कि पचास पेसे और पत्चीस पेसे के कित्ते सिक्के रखें दोस्तों तीन सो इटातर शिक्के रखें है अब जिनका मुल्य अब सिक्कों का अनुपात नहीं यहां किवल सिक्कों का अगर अनुपात कहें तो बात अलग होती है सिकों का अगर अनुपात कहे तो ऐसे अनुपात निकाल देना देखो तेरा अनुपात है तेरा अनुपात ग्यारा अनुपात साथ ठीक है यह सिकों का अगर अनुपात कहे तो इसे अनुपात पर अपनों को सोल करना लेकिन उसने कहा कि मुल्य इसने कहा सिकों का मुल्य अनु करेंगे दोस्तों एक रुपय में एक सिक्का होता है एक रुपय में एक ही सिक्का होता है ठीक के इसको एक से मुल्टिप्लाइए करेंगे यहां पर दोस्तों पचास पेसे में दो सिक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् आगे देखते हैं तो इसका गुणा करेंगे तो तेरा एकम तेरा ग्यारा दुना बावीस और साथ चोग अठाइस और यह अनुपाद है अपना तीन सो इट्ट्र के लगबग है पराबर है इनको जोड़ेंगे आठ ने दो दस ने तीन तेरा का तीन असिरा एक और दो दो चार नेक पांच नेक छी तरह सट अनुपाद थ्री सेवन एट तो थ्री सेवन एट को इसको अगर कटेंगे तो दोस्तों यहां पर अपन एक से ले लेते हैं और तो यह बराबर तीन सो इठी तरबर्टा तरे सट ऑफ और नो से गटेंग नो सथी तरे सट नो चोख शती और नो डून अठाराई यहनि कि एक और अची एक सबरा वाइट जिन दूस्तों शाग एक नुपात कमान च्री ओगया ठिक ये अनकमे अभप कूछ अब तो पचास पेसे का अनुपास दोस्तों बावी से 50 पेसे का नुपास किता है अपने पास बावी से मुल्टिप्लाइब करें यहां ज्ञाएगा तेज़ें टितर हो जाएगा 22 चंग 132 हो जाएगा और 28 में अगर 6 का गुणा करें 25 पेसे का अगर सिखें अगर पूछे तो वो भी आपन निकाल सकते हैं देखो 25 आटे 200 तो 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 तीनों प्रकार के सिखें एक रूपए की इट्ठोंतर सिखें पचास पेसे के 132 और कि एक सो आड़ सट पच्चिस पेसे के एक सो आड़ सट सिखे है आयोप की कोश्च अची था सुने आगे हो कि एक इंटु तेरा कि एक सेवंटी एट अगला कोशन को बढ़ते हैं कि एक साथ लिटर दूदर पानी के मिश्रन में अनपात तीन अनपात एक हैं और इसको दो अनपात एक करने के लिए कितना पानी मिला जाए तो 60 लिटर इसका है मिल्क एंड वाटर का जो अनपात है तीन अनपात एक अब यहां तीन अनपात एक से अपन किया पहले मिल्क निकाल लेंगे तो मिल्क कितना होगा तीन ने कितना होगा चार तो साट बटे चार इंटू तीन एक से काटा पंदरा पंदरा तीया 45 तो दूद कितना हो गया 45 लीटर हो गया जब 45 ही है तो ये कितना हो जाएगा 15 का पानी कितना हो जाएगा पंदरा लीटर हो जाएगा अब यह कह Häioè qualities कितना पानी और एक किया जाएए कि उन पात दो अनपात हो जाए अब देखो पानी ये पानी एर्ड़ करना है तो क्या होगा वहले तो पेंतालिस होगा बटा ये तो फंद्रह लिटर है इस ही अब भी अगर एक स्लिट्र पानी एड़ करेंगे तो दो अनुपार एक हो जाएगा इसको मुल्टिप्लाय करेंगे पेंतालेसे कम पेंतालेस 15 फंदरा दूना 30 प्लस दो एक्स बराबर 45 और दो एक्स बराबर 45 मैनस 30 गटाएंगे तो 15 बट दो एक्स बराबर 15 बटा दो दो से बाग लागा है तो दो साती चोगदा दो बाइंदस साथ दस मुलों पांच लिटर साथ दस मुलों पांच लिटर आयोब की कोशन अची तो सुनने आगे हो अगला कोशन देखते हैं अचार चार ने पांच लिटर में दूद और पानी का मिश्रण देखो 35 लिटर है और यह है मिल्क एंड वाटर का अनुपाद पांच अनुपाद दो है अब 35 में पांच दो साथ इंटू पांच तो सात तो बांचव पैंटिस पांचव पत्चिस फैंट्स लिटर इसमें दूद यह कितना हो जाब पच्चीसों किस्टा हो गाएं ऑफ हिसो कितना होगा तो अप्तितों यस्ट अब क्या मैं पाँच लिट्र दूद्र बहा जाएं इसन फश्ट को तो तो कित्ता हो जैगा को पानी तो कंस्टर्ट रहेगा पानी मिला रहे तो पांस लीटर और मिला रहे केतना कितना हो जाएगा तीस हो और यह तो दूद ऐसे है रहे तो यह और ज्फास जहा गा सजाने स्पार तरिलान पातेक अधिर अनुप्त कि यह उसका अनुपात कितना हो जाएगा तो तीन अनुपात एक हो जाएगा ठीक अगला कुशन देखिए ओई कि आपके बास 1040 रुपए हैं आप ठीक है अब इनको कितने आपको बराबर बागुम बाटना देखो तो तो के बराबर 3 B बराबर 4 C तो A और B C का तीनों का भाग कितना होगा इसन बत्म बटन है तो क्या तो क्या करें कुछ निए करें दो तीन 49 इस यसलेंगे दो तीन चाहर टीन लेंगे तो कितना आएगा दो से लगा एक तीन बच्चा दो दुनी चार तीन से लगाया एक दो बच्चा दो से लगाया एक दो तीया छे दुन बारा LCM किता है बारा आगया एक पर्टिकॉल सिंख्या अपने बास बारा आगई जो तीनों में कामन तेनों में कामन है जनुज़ इस बारा का यहां से भाग लगा देंगे बारा का यहां पर भाग लगाएंगे बारा का भी हैं वहीं है है दो से गटेगा दो चंग बारा यानिकि यह बटाद 6 जाएगा तीन से कटएगा 3 चुक 12 बटा 4 आजेगा और 4 तरी 12 चार 2 ए 9 तो ए बी सी का अनुपाद 6 अनुपाद 4 अनुपाद 3 हो जाएगा ठीक हिस्स अनुपातिक पेलोगों जोड़ लो चेन चार दस ने तीन तेरा तो एक हजार चालिस बटा तेरा और एका हिस्सा निकलना है तो एक अनुपात कितना है छे तो एक हिस्सा कितना होगा चार सो अस्सी हो जाएगा इसी तरह अपनों को निकलना है बी का हिस्सा निकलना है तो बी का अनुपात कितना है चार यहां रख देंगे आर चो बत्तिस तीन सो बीस हो जाएगा अगर सी का हिस्सा निकलना है तो सी का तीन अनुपात है तीन आटो चो इस हो जाएगा कि दो सो चालिस हो एका उनुपात यह है बी का यह है और सी का यह है जिसका वो पूछे वे से बड़ी आसानी से निकाल सकते है अगला कुछन आप समझ दिया दो सो नन्यन रुपए दो सो नन्यन रुपए है आपको एक अनुपात दो अनुपात तो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में इसको बाटना है तो कैसे बाटने जोको दो तीन चार का इल सिम क्या होगा एक कमन सेंख है तीन चुक बारा आठ नो बारा तो दोस्तों यहां पे भी पर बारा का मिल्टिप्लाई करेंगे बारा का मिल्टिप्लाई यहां करेंगे और बारा का मिल्टिप्लाई यहां करेंगे दो से कटेगा, दो चंग 12, च्छे आएगा, तीन से कटे, तीन चोग 12, चार दुनी, हाट हो जायगा, चार तियं 12, तियं 12, तियं 9 हो जायगा, यह तीनों का अनुपातिक पेलू आगया, अनुपात अब समन्फात हो गये, बराबर बट्ने वाले नीद है, च्ट शौनन देगो 814 17 सत्राइब यू किता या दोस्त तो इसका तेवीस आ जू किता या तेवीस आगिया यू किता यह तेवीस आगिया दूसर निन्यान नोव बट्टा तेवीस एंटू ये का वा किता है चे तो तेवीस एकम तेवीस तेवीस तीनों सित्तर तेरा आगया ओर तेरा अच्छाम इठ्षूतर दूर्धा दूसरा देखते हैं दोस्तों नियानों बटा तेवीस इन्तों दूसरे का भाग है आठ और यहां काटा तो तेरा आया और तेरा बज़े पेसर तेश्ट को तेरा टे एक सुचार एक सुचार एक सुचार आगे इसी तरह गलाए आट ऊक्ति अखिए है और हलता है अ कि तो दोस्तों तीन होगा अलाग इसा इत्ता होगा फेले का इठे उत्तर एक साचार और एक सब्सक्राइब तीनों का अलग अलग भाग आ जाएगा है योप की पोश्चिन चीता संदे आगया होगा थेंकि दोस्तों वीडियो अच्छो लग लाइक का चेनों का सब्सक्राइब करना न भूले